So hello guys welcome to my new vlog. तो KASHMIR SERIES की आज थर्ड एपिसोड में हम आ चुके हैं और अभी हम निकल चुके हैं डल लेक से और आज मौसम बहुत बढ़िया हो रखा है यहाँ पर। आ, बाकी अभी हाईवेज़ चेक करिए गाइस, हाईवेज़ अच्छे खासे यहाँ पर हैं और अभी हम निकल चुके हैं डल लेक से पहलगाम की तरफ। तो रास्ते में कई सारी लोकेशंस आती हैं। तो अभी हम एक लोकेशन में रुके हैं जिसको जिसका नाम है पंपोर। तो पंपोर में सैफरन फेमस है काफ़ी यहाँ का। तो अभी हम सैफरन की एक शॉप में आए हैं और अभी यहाँ पर आपको भी दिखाते हैं कि किस तरह का like saffron and other dry fruit materials यहाँ पर मिलता है। तो आपको चेक कराते हैं। ये देखिए, ये तो है अभी सामने सैफरन, जो यहाँ का एक स्टैंडर्ड जो एक प्राइस चल रहा है टू हंड्रेड रुपीज़ पर ग्राम। सो पर ग्राम का जो रेट है टू हंड्रेड रुपीज़ है। कोई लोग टू ट्वेंटी का दे रहे हैं, कई लोग टू फोर्टी का भी दे रहे हैं, कई लोग थ्री हंड्रेड का भी इवन दे रहे हैं। तो थोड़ा बार्गेनिंग करना पड़ता है एंड क्वालिटी ऑलमोस्ट सिमिलर ही है सबकी। और बाकी और भी इनके पास प्रोडक्ट्स हैं जो आप यहाँ से बाय कर सकते हैं। तो हमें तीन चार शॉप्स पे हम लोग गए और उसके बाद हमने सर्वे किया। हमने देखा कि हमें जो एक शॉप थोड़ी बेटर लगी तो ये एक शॉप थी यहाँ पर बहुत अच्छा इनका डिस्प्ले भी था और शॉप भी बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने बनाई है। प्रोडक्ट की क्वालिटी भी अच्छी लग रही थी एंड प्राइस पॉइंट भी सही था इनका। तो बड़े अच्छे से ये लोग दिखा रहे थे और यहाँ से अभी हमने शॉपिंग किया है। So dry fruits and all भी हमने यहाँ से बाई किया है। तो अभी शॉप का नाम जो है वो हम आपको भी यहाँ डाल देते हैं कैप्शन में। एंड बेसिकली शॉप का जो नाम है वो आ जाता है खोंगवेर। खोंगवेर के नाम से यहाँ पर आपको शॉप मिलेगी, यहाँ जा सकते हैं, रिकमेंडेड है। बाकी अभी हम निकल चुके हैं आगे अपने पहलगाम के सफ़र पे। तो रास्ते में एक और लोकेशन आती है जिसका नाम है अवंतीपुरा। तो बेसिकली जो ये दोनों तरफ आप देख सकते हैं, यहाँ पर बैट्स की फैक्ट्री है और क्रिकेट बैट्स बनते हैं यहाँ पर। तो अभी इस लोकेशन पे हम रुकेंगे नहीं क्योंकि अभी हम नहीं तो पहलगाम के लिए लेट हो जाएंगे। ये चीज़ हम आपको वापसी पे दिखाते हैं। बाकी जो ये लोकेशन है ये हाईवे पे ही मिलेगी आपको। दोनों तरफ यहाँ पर बैट्स ही बैट्स हैं और इतनी सारी फैक्ट्रीज़ हैं बैट की। इन हाउस कश्मीरी विलो यहाँ पर बनता है एंड बहुत सही लोकेशन है। ज़रूर यहाँ जाना चाहिए, यहाँ की फैक्ट्रीज़ को जाना चाहिए किस तरह से काम हो रहा है। कि अभी तो हम यहाँ से निकल चुके हैं। बाकी टोल टैक्स क्रॉस करके हम लोगों का डाइवर्जन लेना है। उससे पहले ये देखिए यहाँ पर कितने सारे पेड़ काटे गए हैं और यहाँ पर रखे गए हैं। इन सभी लकड़ी से यहाँ के जो क्रिकेट बैट है वो बनता है, जो कि वर्ल्ड वाइड फेमस है। तो अभी हमने जो डाइवर्जन था वो डाइवर्जन ले लिया है एंड अभी हम पहलगाम वाले रूट पे आ चुके हैं। तो ये पहलगाम वैली है, ये one of the most beautiful valleys में आता है कश्मीर की। और तकरीबन आप लेके चलिए, हम लोग डल लेक से सुबह निकले हैं और डल लेक से पहलगाम का जो रास्ता है वो दो सवा दो घंटे का रास्ता है। एंड तकरीबन तकरीबन 95 किलोमीटर्स की दूरी पे है। और इसका जो दो रास्ते आते हैं, एक तो जस्ट आप कह लो कि मेन हाईवे से ही टोल टैक्स क्रॉस करके मेन हाईवे से ही थोड़ा सा लेफ़्ट टर्न डाइवर्जन आता है और एक अनंतनाग से भी डाइवर्जन है। तो अगर आप लाइक जम्मू की तरफ से आ रहे हैं तो आप अनंतनाग वाला रोड पकड़ सकते हैं, क्योंकि हम श्रीनगर की तरफ थे तो हमने पहले ही डाइवर्जन ले लिया। तो अभी हम यहाँ नोटिस कर रहे हैं यहाँ कोई बहुत बड़े शहर नहीं है। श्रीनगर एक मेन शहर फिर भी है, बट इस साइड फिर भी थोड़ा सा विलेज टाइप्स वाला एरिया ही है यहाँ पर। और अभी यहाँ पर एक गुरुद्वारा भी हमें मिला है, तो बस इस गुरुद्वारे से हमने डाइवर्जन लेना है। तो अब जो ये पुल आएगा, पुल क्रॉस करके हम लोग प्रॉपर पहलगाम वाले रोड पे पहुँच जाएंगे। तो थोड़े से कुछ ना कुछ डाइवर्जेंस हैं, तो आपको थोड़ा सा मैप की ज़रूरत भी पड़ सकती है अगर आप फ्रेश हैं। बाकी अगर टैक्सी से जा रहे हैं तो टैक्सी वालों को पता ही होता है रास्ते। तो अभी यहाँ पर देखिए बिल्कुल जो दोनों तरफ लाइक ट्रीज़ हैं, बिल्कुल एकदम ब्लैंक है। तो क्योंकि आजकल विंटर टाइम चल रहा है, विंटर में तो एकदम कोई लीव्स नहीं मिलेगी आपको। हाँ ये है कि आगे जब समर सीज़न में यहाँ पर आपको अच्छी ग्रीनरी मिल सकती है। तो समर सीज़न में आने के अपने फ़ायदे हैं, विंटर सीज़न में आने के अपने फ़ायदे हैं। बाकी देखिए हम लोग यहाँ पर अभी अगर मौसम की बात करें तो श्रीनगर से यहाँ पर मौसम थोड़ा सा ठंडा है, टेम्परेचर थोड़ा सा कम है, वो रहता है यहाँ पर, बिकॉज़ पहलगाम थोड़ी ज़्यादा ठंडी लोकेशन है, श्रीनगर तो थोड़ा नीचे है, यहाँ पर ये थोड़ा थोड़ा ऊपर हाइट पे आ जाता है। तो धीरे धीरे हम लोग पहलगाम पहुँचते पहुँचते अच्छी हाइट पे भी आ जाएंगे और आपको दिखाएंगे, क्या पता हमें वहाँ पर स्नो भी मिले। तो यहाँ पर तो देखिए बिल्कुल आप कह लो टूरिस्ट भी इतना नहीं दिख रहा है अभी हमें, बिकॉज़ रोड्स बिल्कुल खाली पड़ी हैं, टूरिस्ट की कोई ज़्यादा हमें मूवमेंट भी दिख नहीं रही है एंड आर्मी की मूवमेंट भी बिल्कुल नॉमिनल है यहाँ पर, बिकॉज़ फिर भी सेफ़र एरियाज़ में आता है ये सारा डेस्टिनेशन। और बाकी यहाँ की जो लाइफस्टाइल है वो भी बिल्कुल सिंपल लिविंग है, कोई ज़्यादा हाई फाई नहीं है, ना कोई यहाँ पर आपको बड़े कोई शॉप्स एंड ऑल कुछ उस तरह की मिलेगी। बिल्कुल एक तरह से कह सकते हैं विलेज लाइफ है, क्योंकि ये काफ़ी ठंडा एरिया रहता है। तो हम लोग नोटिस कर रहे हैं, देखिए काफ़ी लोगों ने यहाँ पर लकड़ियाँ भी इकट्ठी करके रखी होती हैं विंटर टाइम के लिए। तो गाइस अभी देखते देखते हम ऑलमोस्ट पहलगाम पहुँच चुके हैं। तो जो मेन पहलगाम वैली है यहाँ से स्टार्ट हो जाती है एंड यहीं पर ही अभी हम कुछ देखेंगे, खाएंगे पिएंगे। रास्ते में कोई अच्छे कैफ़ेज़ आते हैं। लेफ़्ट साइड अब आप यहाँ पर लेके चलिए, चिनाब रिवर शुरू हो जाएगी। तो चिनाब रिवर यहाँ से पूरा ऊपर तक चलती रहेगी हमारे साथ ही। तो बाकी अभी इस साइड भी हम लोग नोटिस कर रहे हैं, अभी तक हमें कोई टूरिस्ट नहीं दिखा है। तो अभी हम एक हॉल्ट के लिए रुके हैं, थोड़ा टाइम हो रहा है, लगभग साढ़े बारह बज रहे हैं। तो अभी कुछ खाते पीते हैं यहाँ पर, फिर आगे चलते हैं। ये अच्छा सा कैफ़े बनाया गया है, अच्छा लगा, एम्बियंस अच्छा बनाया है, बाहर भी बैठने के लिए लोकेशन है इनके पास और अंदर भी बैठने के लिए है। तो अभी हम यहाँ पे कुछ खाते हैं और आपको मिलते हैं आगे।
बाकी इस साइड ये रोड्स बहुत शानदार हैं एंड बहुत ब्यूटीफुल वैली है ये। इस साइड ड्राइव करने में भी काफ़ी मज़ा आ रहा है। तो अभी हमें यहाँ मिल चुका है अमरनाथ का बोर्डिंग एरिया। यहाँ से अमरनाथ यात्रा स्टार्ट होती है। मैं रिकॉल कर रहा था काफ़ी साल पहले मैं भी अमरनाथ यात्रा जब गया था तो हम लोगों ने यहाँ से स्टार्ट की थी अपनी यात्रा। तो यहाँ पर एक तरह से कह लो कि बोर्डिंग होती है यहाँ से, यहाँ पे सब एंट्रीज़ होती हैं और यहाँ उसके बाद यहाँ से फिर आगे कैंप्स में लेके जाया जाता है। तो राइट साइड में जो अब आपको दिखाएंगे, ये जो राइट साइड वाली लोकेशन है, ये सारे कैंप्स हैं आर्मी के और यहीं पर ही इन्हीं कैंप्स में ही लाइक स्टे किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट डे मॉर्निंग में आगे चंदनवाड़ी से ट्रैकिंग स्टार्ट हो जाती है, चंदनवाड़ी तक गाड़ी जाती है, उसके बाद आगे ट्रैकिंग करना होता है। और ये बेस कैंप है अमरनाथ यात्रा का। तो अभी लेफ्ट साइड में देखिए बहुत बढ़िया नज़ारे हैं रिवर के और राइट साइड में कैंप्स हैं। तो अभी देखते हैं, हम शायद रुकेंगे लेफ्ट साइड में भी। और ये कैंप्स मैं आपको बता दूं बहुत बड़े लार्ज स्केल में बनाए गए हैं कैंप्स एंड अच्छी फैसिलिटीज़ के साथ हैं। बाकी अभी यहाँ पर आगे एक अच्छी पॉइंट लोकेशन पॉइंट है रुकने का, तो अभी वहाँ पर रुकते हैं हम, देखते हैं। तो यहाँ राइट साइड में एक माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट भी है, काफ़ी बड़ा इंस्टीट्यूट है ये। तो यहाँ लेफ़्ट साइड में एक अच्छा टूरिस्ट पॉइंट दिख रहा है हमें। तो let's see, यहाँ रुकते हैं, थोड़ी सी फ़ोटो सेशन करते हैं, फिर आगे निकलेंगे हम। तो गाइस फोटोग्राफी के बाद अभी हम निकल चुके हैं आगे पहलगाम के लिए और ऑलमोस्ट हम पहलगाम पहुंच चुके हैं। तो वेलकम टू पहलगाम वैली है ये। सो गाइस दोनों तरफ बहुत बढ़िया माहौल है। यहाँ पर अब हमें कुछ टूरिस्ट दिख रहे हैं। पीछे तो बिल्कुल ही ब्लैंक था, हमें लग रहा था कि आजकल टूरिस्ट है नहीं यहाँ पर, बट टूरिस्ट है यहाँ पर। और इस साइड काफ़ी अच्छा टूरिस्ट आ रखा है। ये प्रॉपर पहलगाम वैली है एंड यहाँ पर आपको सारे जो रिजॉर्ट्स है वही वो भी यहीं मिलेंगे। तो पहलगाम तीन चीज़ों के लिए फेमस है, ए बी सी। तो ए बी सी क्या है वो हम आपको बताते हैं।
उससे पहले हम आपको कुछ दिखाना चाहेंगे। तो यहाँ सामने थोड़ा सा हमने डाइवर्जन लिया है और इस साइड राइट साइड जो भी आपको दिख रहा है वो घोड़े सारे वहाँ रहते हैं और लेफ़्ट साइड में सारी पार्किंग है। तो ये देखिए राइट साइड में आपको घोड़े मिलेंगे और लेफ़्ट साइड में पार्किंग मिलेगी। और पार्किंग को देख के लग रहा है कि यहाँ तो अच्छा खासा टूरिस्ट आ रखा है क्योंकि बहुत सारी गाड़ियाँ, बहुत सारे टूरिस्ट लोग आ रखी हैं यहाँ पे। तो टेंपो ट्रैवलर्स ही हमें इतने सारे दिख रहे हैं तो पचास से ऊपर तो टेंपो ट्रैवलर्स ही खड़े हैं तो हिसाब लगा लो पाँच सौ लोग तो ऐसे ही हो गए। तो कुल मिला के हज़ार से दो हज़ार टूरिस्ट तो पक्का होंगे यहाँ पर। एंड अभी यहीं पर ही कोई ये थीम पार्क भी है और हेलीपैड भी है तो इस साइड हमने थोड़ा सा एक राउंड मारा है, बाकी हम अभी आगे निकलेंगे। तो ये वाला जो एरिया है, वैसे हम सिर्फ गाड़ी में ही बैठे बैठे देख रहे हैं इस एरिया को और आपको दिखा रहे हैं। बाकी अभी हम यहाँ से निकल के हम मेन अपनी डेस्टिनेशन पे चलते हैं। तो अभी आ, हमने थोड़ा सा पहलगाम का एरिया घूम के अभी हम आगे निकल चुके हैं। तो अब हम आपको बताते हैं ए बी सी क्या है ये। तो basically A for Aru valley, B for Betaab valley and C for Chandanwari. तो बेसिकली पहलगाम वैली जो है उसमें थ्री और वैलीज़ आती हैं, थ्री और लोकेशंस हैं, ब्यूटीफुल लोकेशंस हैं घूमने के लिए। तो आ, सबसे पहले तो पहलगाम खुद प्रॉपर जो पहलगाम वैली है वहाँ पर आप घूम सकते हैं। और पहलगाम के साथ में ही बगल में ही जहाँ पर पहलगाम का वो बोर्ड लगा था उसके साथ में ही राइट साइड में ऊपर आरू वैली जाता है। Aru valley basically by road नहीं जा सकते, तो आपको बाय घोड़ा ही जाना पड़ेगा या ट्रैकिंग करके जाना पड़ेगा। ट्रैकिंग करते हैं तो एक डेढ़ घंटा लगेगा, बाय घोड़ा करके जाएंगे तो आप हार्डली फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स में पहुंच जाएंगे। तो बेसिकली वो ट्रैकिंग है तो प्रेफर करो बाय घोड़ा ही चले जाओ, बट अगर आपको वो स्किप करना है तो वो स्किप कर सकते हो और आगे अपने पॉइंट्स में जा सकते हैं। बेताब वैली एंड चंदनवाड़ी जो है वो साथ साथ ही है, तो वो थोड़ा सा हाइट पे आ जाती है। एंड यहाँ से प्रॉपर पहलगाम से लगभग आधे पौने घंटे का रास्ते में है। तो अभी हम लोग ऊपर हाइट पे जा रहे हैं और हाइट पे चलते चलते हमें यहाँ पर मिल चुकी है थोड़ी थोड़ी स्नोफॉल। तो अभी हमने रियलाइज़ किया कि हमें यहाँ पर स्नोफॉल मिल रही है, लाइव स्नोफॉल है ये। एंड साइड में पहाड़ों पे भी स्नो जमनी शुरू हो चुकी है, because आज का जो वेदर फोकास्ट था वो लिखा हुआ था कि यहाँ पर स्नो होगा। तो आज ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी है एंड छब्बीस जनवरी को यहाँ पर स्नोफॉल स्टार्ट हो चुकी है। धीरे धीरे ये स्नो थोड़ा बढ़ रही है जैसे जैसे हम हाइट पे आ रहे हैं। एंड दोनों तरफ हमें स्नो जमी हुई भी काफ़ी मिल रही है एंड माहौल बहुत बढ़िया हो रखा है। यही चीज़ हम यहाँ देखने आए थे और हमने यहाँ पर ये एक्सपीरियंस कर रहे हैं। तो अभी हम जा रहे हैं चंदनवाड़ी। बेताब वैली हम लोग स्किप कर सकते हैं because Chandanwari सबसे पहले हाइट पे जाते हैं, वापसी पे देखेंगे। बेताब वैली के लिए टाइम मिलेगा तो वहाँ ज़रूर जाएंगे, बट अभी हम चंदनवाड़ी जा रहे हैं क्योंकि हाइट पे हमें स्नो ज़्यादा मिलेगा। तो अभी हम चंदनवाड़ी पहुंच चुके हैं और चंदनवाड़ी की विलेज में हैं। यहाँ पर नज़ारे बहुत सुंदर हैं क्योंकि सामने एकदम माउंटेन दिख रही है, स्नोई माउंटेन दिख रहे हैं और साइड में विलेज है, तो बहुत सुंदर विलेज है, इसको आप एंजॉय करिए।
तो गाइस welcome to Chandanwadi. तो यहाँ से अमरनाथ यात्रा स्टार्ट हो जाती है और अभी यहाँ पर बहुत बढ़िया माहौल हो रखा है। स्नोफॉल अच्छी तेज़ी से हो रही है और हमने अपने आप को पैक भी कर लिया है एकदम, because ठंडी बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, बहुत चिलिंग है यहाँ पर। तो राइट साइड में रिवर भी आ जाती है और अभी हम थोड़ा सा एंजॉय करने लगे हैं। तो एंजॉय के साथ आप भी हमारे साथ एंजॉय करिए, बाकी आपको अपडेट्स देते रहेंगे यहाँ पर।
देखो देखो कैसी बातें यहाँ की, है साथ पर है साथ ना भी, क्या इतनी आसान है।
तो गाइज़ खूब एंजॉय कर रहे हैं अभी हम लोग यहाँ पर। स्नो और ज़्यादा जम रही है यहाँ पर और बहुत मज़ा आ रहा है हमें। इस सीज़न की पहली स्नो भी है यहाँ पर। एंड uh, हमें पता है कि देखो हिमाचल में भी अभी तक स्नोफॉल नहीं हुआ था, कश्मीर में भी नहीं हुआ था। तो अभी यहाँ पर रह के हम लोगों ने आ, हमें यहाँ पर एक्सपीरियंस कर रहे हैं स्नो एंड हमें पता चल रहा है कि हिमाचल में भी स्नोफॉल शुरू हो चुका है। आ, बाकी अभी हम यहाँ पर कुछ खाते पीते हैं, थोड़ा सा कुछ दो तीन पॉइंट्स हैं यहाँ खाने पीने के, मैगी एंड कॉफ़ी कुछ लेते हैं। तो आप व्यू चेक करेंगे, इस बहुत ज़बरदस्त व्यू है। तो यहाँ पर हम थोड़ा व्यू को और एंजॉय करते हुए उसके बाद बस हम यहाँ से निकलेंगे, because time भी शाम का टाइम हो रहा है, चार बज रहे हैं। एंड काफ़ी टूरिस्ट यहाँ आ रखा है। जो पहलगाम का टूरिस्ट था वो इस साइड ज़्यादा है क्योंकि स्नो एंजॉय करने, क्योंकि नीचे पहलगाम में स्नो नहीं थी। तो अभी हम यहाँ पर पहाड़ों की मैगी एंजॉय कर रहे हैं गर्मा गर्म। तो गाइस अभी यहाँ से निकलने की बारी है क्योंकि टाइम हो रहा है, पाँच बज रहे हैं, तो अंधेरा भी हो जाएगा और हमने निकलना है डल लेक जाना है, हमने श्रीनगर जाना है। तो यहाँ से ढाई तीन घंटे लगने वाले हैं हमें और हम तो पहलगाम से भी बहुत ऊपर आए हुए हैं, तो तीन साढ़े तीन घंटे भी लग सकते हैं। तो अभी हम यहाँ से अपनी गाड़ी निकालते हुए और उसके बाद निकलते हैं क्योंकि बर्फ़बारी तो और तेज़ हो रही है और नीचे कहीं रास्ते बंद ना मिले हमें। तो अभी आ, हम टाइम से निकल जाएं यहाँ से। तो अभी आप व्यू एंजॉय करें गाइस, क्या ही ज़बरदस्त व्यू है, beautiful paradise on earth Chandanwari. तो गाइस जब भी आप इस साइड आएँ तो अपना पहले टेम्परेचर भी देख लें और यहाँ के रोड्स ओपन का स्टेटस भी देख लें, because peak winters में पहलगाम से ऊपर रोड्स क्लोज़ हो जाती हैं, because Pahalgam side काफ़ी ज़्यादा स्नो होती है। तो पहलगाम से ऊपर है ये तो काफ़ी ज़्यादा, तो इस साइड रोड्स और भी ज़्यादा बंद होती है क्योंकि ये लाइक स्टीप चढ़ाई है। तो जो इंक्लाइन में तो वैसी रोड्स काफ़ी फिर स्लिपरी हो जाता है। तो अगर आना है तो फोर बाई फोर गाड़ी लेके आएँ अपनी, या एक्सपर्ट ड्राइवर्स लेके आएँ। बाकी अभी हम यहाँ लेफ़्ट साइड में जो देख रहे हैं ये बेताब वैली है। तो बेताब वैली साइड कोई स्नोफॉल नहीं हुआ है, बस ऊपर पहाड़ियों पे ही हुआ है। तो बेताब वैली बहुत सुंदर वैली है, बट अभी क्योंकि लेट हो गए हैं हम थोड़ा, तो यहाँ जाना मिस हो जाएगा हमारा। बट बहुत ब्यूटीफुल वैली है। इस साइड ज़्यादा गर्मियों में आने का फ़ायदा है। अभी देखिए अभी थोड़ा ड्राइनेस है इस साइड, तो गर्मियों में अगर आप आएंगे तो आपको ज़्यादा मज़ा आएगा। तो अभी गाइस हम लोग पहलगाम से निकल रहे हैं, तो अभी आप थोड़ा पहलगाम का एंजॉय करें व्यू, बिकॉज़ पहलगाम जो लोकेशन है ये बहुत ब्यूटीफुल लोकेशन है। पूरे लाइक कश्मीर वैली की सबसे इम्पोर्टेंट डेस्टिनेशंस में आता है ये। और अगर आप कश्मीर में हैं तो पहलगाम ज़रूर आएँ। एंड यहाँ पर जो ये प्रॉपर पहलगाम सिटी है, इस साइड सारे होटल्स मिलेंगे आपको। तो यहाँ पर दोनों तरफ अच्छा बनाया हुआ है चलने के लिए, बहुत सुंदर वैली है ये, वर्थ विजिटिंग है। एंड टूरिस्ट भी काफ़ी ज़्यादा आ रखा है यहाँ पर। और यहाँ से ही लेफ़्ट टर्न अगर होते हैं तो ऊपर ही आड़ू वैली की तरफ जा रहा है रास्ता। तो गाइज़ जब भी आप इधर आएँ तो यहाँ ज़रूर आएँ। और अभी हम आपको चंदनवाड़ी दिखा दिया है, पहलगाम वैली दिखा दिया है, तो आड़ू वैली आपको बताया वो हम मिस कर दिया हमने, एंड बेताब वैली मिस कर दिया। तो चार लोकेशन है इधर घूमने के लिए। तो गाइज़ अभी हम वापसी के सफ़र पे हैं और वापसी के सफ़र पे हम आपको एक बहुत सुंदर लोकेशन भी अभी लेके जाएंगे, जिसका नाम है अवंतीपुरा। तो अवंतीपुरा में हमने आपको जब हम इस साइड आ रहे थे मॉर्निंग में तो हम आपको दिखाया था वहाँ पे बैट्स बनते हैं। तो अभी हम बैट्स की फैक्ट्रीज़ में जाएंगे, वहाँ पर जाके देखेंगे कि किस तरह से बैट्स बनते हैं और आपको भी दिखाएंगे। तो अभी आप ये थोड़ा सा रोड एंजॉय करें, व्यू एंजॉय करें, फिर आपको मिलती हैं बैट्स की तरफ। तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं अवंतीपुरा और अभी हम एक अच्छी शॉप में रुके हैं जहां हमें थोड़ा लगा देखकर कि यहां पर अच्छी क्वालिटी के बैट मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर बाज़ार में बहुत सारी लोकेशंस है, बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स हैं, कहीं पे भी आप जा सकते हैं, ऑलमोस्ट सिमिलर ही मिलेगा आपको हर जगह। बट अभी हम लोग यहाँ रुके हैं और यहाँ चेक करें गाइस आप। तो सबसे पहले हम आपको बता दें हम यहाँ क्यों आए हैं। आ, सबसे पहले तो देखो यहाँ पर जो कश्मीर का ये वाला एरिया है यहाँ पर ये कश्मीरी विलो बैट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है, पूरे वर्ल्ड वाइड फेमस है एंड पूरे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में Kashmiri willow only and only यहीं पर ही मिलता है। ये विलो ट्री है जिस विलो ट्री से ये बनाया जाता है और डेली बेसिस पे लाखों की तादाद में ये मैन्युफैक्चर होते हैं क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर प्लांट्स हैं, बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स हैं यहाँ पर। तो ये एक हब है, पूरे वर्ल्ड का ये एक ओनली हब है।
स्प्रिंग हैंडल है। ये फ्लेक्सिबल हैंडल होता है। हैंडल नहीं निकलेगा वाइब्रेशन नहीं आएगा।
अच्छा।
और इसका वुड जो है ये कंप्रेस आएगा। कंप्रेस होता है। बॉल वॉल
कंप्रेस मीन्स या ड्राई करके ना सुकड़ सा जाता है और उसके बाद फिर वो
नहीं नहीं नहीं। मशीन से करते हैं हम कंप्रेस।
अच्छा वो ये बैट निकालना, वो बैट निकाल लो, वो ये ये वाली रेशा के बारे में बताना ज़रा फिर से मैं थोड़ा।
ग्रेन्स के ऊपर होता है क्वालिटी जितना ज़्यादा ग्रेन्स होगा उतना बेटर विलो। ये 20 से 25 साल पुराना पेड़ होना चाहिए उसमें ऐसा रेशा वाला आएगा उसका प्रोफेशनल बैट बनेगा। बाकी वेट थिकनेस वो अलग अलग आता है वो खेलने वाले के ऊपर है।
अच्छा और वो हैंडल का भी बताना ज़रा।
हैंडल जो है ये फ्लेक्सिबल टाइप आता है ऐसा।
ठीक है और और क्या था बैट के बारे में और क्या बता सकते हो आप?
स्प्रिंग
इसका
कॉम्प्रेस विलो आएगा।
नहीं बता ये बता दिया आपने, बता दिया, ये तो बता दिया।
वन फिफ्टी की स्पीड में शॉक को एब्जॉर्ब
हाँ
हाँ शॉक ऑब्जर्वर
करता है फिर।
वो वो तो मैंने कर दिया।
आता है।
एक वो उससे पहले आपने वो पेड़ का बताया था थोड़ा सा पेड़।
पेड़ जो है जो मतलब अच्छा विलो अगर हमको चाहिए वो 20 से 25 साल होना चाहिए पुराना पेड़। उसका जो बीच वाला हिस्सा है उसमें ऐसा ग्रेन्स वाला आएगा उसका प्रोफेशनल बैट बनेगा।
हाँ। ठीक है। और ये कश्मीरी विलो जो होता है ये यहीं पर ही पेड़ मिलेगा आपको, ठीक है।
हाँ एक इंग्लैंड में है एक कश्मीर में है।
हाँ एक इंग्लिश विलो आता है, एक कश्मीर विलो आता है, दो पूरे।
कश्मीरी विलो दोनों विलो।
अच्छा तो ये पेड़ पेड़ यहीं पर ही मिलता है, ये हिमाचल में भी नहीं मिलेगा?
नहीं नहीं कहाँ मिलेगा?
अच्छा।
हिमाचल में नहीं मिलेगा। ये दो ही जगह है इंग्लैंड और कश्मीर।
ठीक है।
कश्मीर में इसलिए है पार्टीशन से पहले अंग्रेजों ने ये लगाया था यहाँ पे इसके लिए यहाँ पे है।
अच्छा। और ये अभी ये सबसे जो शहर है ये अवंतीपुरा में कि संगम।
संगम संगम हालामुला। संगम हालामुला है स्पोर्ट्स टाउन है ये।
अच्छा।
हाँ डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग।
डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग। तो वैसे अवंतीपुरा में कहते हैं कि अवंतीपुरा में?
अवंतीपुरा नहीं है वो आगे है।
अच्छा।
वहाँ पे बैट का फैक्ट्री नहीं है।
अच्छा बैट का सारा फैक्ट्री यही है। और आप
हाँ संगम हालामुला सेथर।
अच्छा।
हाँ दो तीन गाँव है ये उसमें।
ठीक है बाकी आपने बताया कि एक दिन में आप 500 बैट बनाते हो और आपका बारह महीने चलता है बैट का ये।
हाँ। हाँ पूरा काम चलता है।
ठीक है ठीक है ठीक है। ये अच्छा है ये अच्छा है। हम्म, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पर अपने लिए भी एक बैट सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि हम पहले बहुत क्रिकेट खेला करते थे। हम लोग सोलन की टीम से भी मैं खेला हुआ हूँ, तो हमने डिस्ट्रिक्ट खेला हुआ है, बट उसके बाद बिज़नेस एंड ऑल करते हुए फिर हमने क्रिकेट छोड़ दिया था, बट पैशन पूरा है क्रिकेट का। तो अभी हम अपना बैट यहाँ से ले रहे हैं, इनसे अच्छा एकदम गाइडेंस लेकर कि कौन सा बैट सही है, वो वाला बैट चूज़ करेंगे हम।
तो यहाँ पर ये मोंगूज बैट आ जाता है। ये मोंगूज भी एक अलग तरह का बैट है जो आज की डेट में पूरे क्रिकेट हिस्ट्री में सिर्फ दो बार यूज़ किया गया, दो प्लेयर्स ने ही यूज़ किया है। तो ये मोंगूज बैट भी मुझे पसंद आया है, तो मैंने सोचा चलो अब आ ही गए हैं तो मोंगूज बैट भी ले लेंगे यहाँ से।
पेड़ पहले ऐसे आता है विलो ट्री, कश्मीरी विलो।
ठीक है।
इसमें फिर हम कटिंग करते हैं, फिर हम ये शेप देते हैं। इसके बाद हम इसको एक साल सुखाते हैं, सीजनिंग करते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐसे वी कट निकालते हैं, वी क्लिफ्ट हैंडल के लिए। फिर उसमें हम हैंडल फिट करते हैं, फेविकोल ऐसे से फिट करते हैं हैंडल। फिर हम इसको मशीन से शेप देते हैं। इसके बाद हम इसको हाथ से मैनुअल शेप देते हैं। उसके बाद हम इसको फिनिशिंग करते हैं सैंड पेपर से, सैंडिंग एंड फिनिशिंग। उसके बाद हम इसको पॉलिश लगाते हैं, फिर धागा लगता है, धागा लगता है, फिर ग्रिप लगता है, उसके बाद स्टिकर लगता है।
ये फाइनल धागा लगता है, हाँ हाँ। तो यहाँ तक आपका मशीनरी वर्क है, इसके बाद फिर आपका मैनुअल वर्क आ जाता है। ठीक है, ये पूरे प्रोसेस को कितना टाइम लगता है, ये पूरा प्रोसेस को?
कौन सा?
फिर ये वाला फाइनल है ना?
जैसे मैंने पहले बोला लकड़ी एक साल सुखाते हैं हम, फिर हम उसमें ग्रेडिंग करते हैं, उसके बाद मशीन से ही शेप देना पड़ता है, हैंडल निकालते हैं हम, हैंडल ये
हाँ हाँ। अच्छा ठीक है, ठीक है,
आ रही है मामा।
हाँ।
ऐसा वी शेप निकालते हैं, फिर हैंडल फिटिंग हो गया, फिर मशीन शेपिंग हो गया, फिर मैनुअल शेपिंग हो गया।
ठीक है, हाँ, हम्म।
अच्छा, आपने तो पूरे
ये आपको कहाँ से मिलता है और ये भी आप बाय करते हो? और ये जैसे आज पेड़ काटे नहीं जाते, काटने के लिए मना करते हैं, तो आपको किस तरह से परमिशन मिलती है यहाँ पर?
ये तो फार्मर्स का अपना रहेगा,
फार्मर्स का अपना रहेगा।
अपना पेड़ रहेगा उनका, गवर्नमेंट का नहीं रहता ये।
अच्छा
हाँ, उनसे हम खरीदते हैं,
इसकी
अच्छा, उन फार्मर्स से आप खरीदोगे, उनसे खरीदोगे, उसके बाद आपका ये फिर कटिंग का शुरू हो जाएगा।
उनसे हम खरीदते हैं, हाँ, फिर कटिंग करेंगे।
जिस तरह फल फ्रूट की अ, लो- वो प्रोडक्शन करते हैं ना, वैसे ही इसको ग्रो करता है ना वो फार्मर, काटने के लिए
प्रोडक्शन के लिए, हाँ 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 हाँ,
ये पूरा नीचे नीचे साइड में है, पूरा कश्मीर में है, मगर नीचे नीचे साइड है,
नहीं, ग्रो करता है।
नीचे नहीं है।
ऊपर पहाड़ एरिया में नहीं है, पहाड़ी एरिया में।
अच्छा। तो गाइज़ आपने देखा अभी किस किस तरह से बैट बनता है और क्या क्या उन्होंने बताया, बहुत अच्छे तरीके से भाई ने बताया हमारे यहाँ पर। और ये देखिए ये बैट की फैक्ट्री है, अंदर से मशीन्स भी लगी हुई है, तो मशीनरी वर्क भी काफ़ी होता है और हैंडमेड वर्क भी काफ़ी होता है यहाँ पर। तो आ, किस तरह से ये एकदम प्रोसेस चलता है और लाइक एक दिन में कितने सारे बैट्स बनते हैं। तो जो ये वुड है, वुड आपको ये यहीं पर ही मिलेगी, आप इसको कहीं और ग्रो भी नहीं कर सकते। सो जब भी आप आएँ तो इस दुकान पर आएँ। तो यहाँ पर आपको मैंने दुकान का एरिया भी दिखा दिया। यहाँ पर आएँ आप, G L S good luck bats के नाम से ये शॉप है इनकी। तो ये इस हाईवे के साथ में ही है।
तो गाइज़ अभी बज रहे हैं नौ और हम लोग यहाँ डल लेक के पास पहुँच चुके हैं और अभी यहाँ पर लेक व्यू रिजॉर्ट में हम आ चुके हैं और यहाँ पर अभी हम डिनर करेंगे, आराम से रिलैक्स करेंगे, सो जाएंगे। तो guys good morning from Srinagar Dal Lake. तो अभी हम लोग अपनी गाड़ी कोल्ड स्टार्ट पे लगा दी है और आज यहाँ से निकलने की बारी है। तो आज वापसी का सफ़र है और हमारा कश्मीर का सीरीज़ यहीं पर ही हम एंड भी करेंगे अपनी। तो गाइज़ अभी हम निकल चुके हैं, सुबह सुबह नौ बज रहे हैं, टाइम हो रहा है और आराम से निकले हैं क्योंकि सफ़र तो लंबा है, बारह घंटे का सफ़र है, बट आराम से निकले हैं हम, रिलैक्स होते हुए जाएंगे क्योंकि अब हमने सीधे गाड़ी हम अम्बाला ही लगाएंगे, बीच में देखते हैं कहीं रुकेंगे रास्ते में तो। और यहाँ पर आप अभी डल लेक का व्यू एंजॉय करें, बहुत ज़बरदस्त व्यू है इस साइड। एंड आपको ये हमारी श्रीनगर की, कश्मीर की बेसिकली सीरीज़ कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और कमेंट करके बताएं आपको हमारी कश्मीर की जो ये सीरीज़ है इसमें क्या-क्या अच्छा लगा आपको। और आ, कभी आपको बुकिंग्स भी करवानी हो, घूमने आना भी हो यहाँ पर, तो आप हमें ज़रूर कंसल्ट करिए। हमारी ट्रैवल कंपनी भी है, मैनी टूर एंड ट्रैवल के नाम से हमारी कंपनी है और आपको एश्योर्ड बेस्ट डील्स देंगे हम, अच्छा आइटनरी बना के देंगे, अच्छी लोकेशंस पे घुमाएंगे भी और अच्छी होटल्स भी देंगे विद बेस्ट सर्विसेज के साथ एकदम। तो रूटिंग हमने आपको सारी बताई है पूरे ट्रिप में क्या रूट बैठ रहा है और किस तरह का यहाँ माहौल है, कितनी ठंड है यहाँ पर। तो विंटर्स में आने के अपने मज़े हैं, समर्स में आने के अपने मज़े हैं यहाँ पर। तो जब भी आपको आना हो आप कभी भी हमें कंसल्ट कर सकते हैं, कभी भी हमें पूछ सकते हैं और आपके लिए हम बढ़िया पैकेज बना के देंगे। तो आ, हमारे many tour and travels page को भी फॉलो कर सकते हैं इंस्टा पे, मैनी टूर एंड ट्रैवल के नाम से यहाँ पर हमारा पेज का डिस्क्रिप्शन आपको हम दिखा देंगे। बाकी अभी हमारा जो वापसी का सफ़र है, देखते देखते हम पहुँच रहे हैं ऑलमोस्ट कुद की तरफ। तो रास्ते में कुद आता है, वहाँ से हम मिठाई लेंगे और निकल जाएंगे। तो अभी के लिए मिलते हैं ऐसे अगले किसी व्लॉग में। बाय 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 बाय। मेहनत मेरी रहमत उसकी, प्यार आपको और ऐसी प्यार बना के रखें। अगली सीरीज़ के लिए वेट करें और आपको जल्दी ज़बरदस्त लोकेशंस पे हम ले जाने वाले हैं क्योंकि हिमाचल में स्नोफॉल शुरू हो चुकी है, हिमाचल में तगड़ी स्नोफॉल हो रही है और स्नोफॉल हिमाचल की हम आपको दिखाएंगे। तो मिलते हैं ऐसे अगले किसी व्लॉग में। बाय बाय बाय। मेहनत मेरी रहमत उसकी, प्यार आपको और ऐसी प्यार बना के रखें। और अभी ये चिनानी टनल आ चुकी है, तो टनल के अंदर ही हम अपना साइन ऑफ करेंगे। बाय बाय, मिलते हैं अगले किसी ब्लॉग में। Bye bye.